सिन्स चाट होता है लावजाओ से जो अपने बेहन को रेस्क्यू करके अब मिस्टी माउंटेन पर ले आया था एक अलगी दुनिया से उसे इंट्रूड्यूस किया था वहाँ लावजाओ की बेहन लावटीन को पहली बार वावण का एक दिखता है जिसके अंदर से ट्रमिरंडस एनरजी निकल रहा था वो वावण का एक जल्द ही हैच होता है और उसके अंदर से एक जायंट थंडर ड्रागन निकल आता है लावटीन और लावजाओ के सामने ए बहुत खुश हो रहा था सिंसीट होता है मैजिक सीटी पे जहां फिलाल ही एक बैटल खतम होई थी सीव अच्छी तरीके से जानता था इसी बीस्ट एक ना एक दिन फिर से जरू लोटके आएंगी और बहुत पाउरफुल बनके लोटेंगी इसलिए उसे भी जल्दी से कि लाइफ पचा रही थी उसी वक्त उसे वाइड डेड एलिफेंट दिखता है और उसके बारे में वह इंक्वारी करना शुरू कर देता है कौन हो तुम मेरी मदद क्यूं कर रहे थे मेरी तो छोड़ो तुम तो इंसानों की भी मदद कर रहे थे तुम्हें भला यह सब करके क यहां मिलेगा तुम्हारा असली मक्सद क्या है बोल के जिईू इनकोरिई पर इंकोरी करने लगता है जिस पर वहएट जिईल है अपना इंट टॉ्डॉक्षन देता है क्योंकि information ही power था इसलिए darkness के बारे में white gel elephant जियू को बताने लगता है white gel elephant बतता है कि darkness कोई जिन्दा चीज नहीं है वो एक तरीके का energy है जिसे हर कोई किसी ना किसी तरीके से जरूर यूज किया है white gel elephant जियू को बतता है कि वो तो darkness से ज़्यादा वाकिफ होगा क्योंकि उसका क्रोट उसी energy के वज़े से हुआ है white gel elephant की बाते सुन जियू समझ जाता है कि darkness और कुछ नहीं बलकि spiritual energy है पर ऐसा answer पा कि जियू और भी ज़्यादा confused हो जाता है तब white gel elephant जियू को clarify करता है white gel elephant जियू को समझाता है कि उनका planet हर वक spiritual energy emit करता रहता है उसी spiritual energy को planet में रहने वाले creatures absorb करते है और जो energy absorb नहीं हो पाता वो planet से बाहर चला जाता है ताकि एक planet spiritual energy से overload ना हो पर जब एक creature मरता है उसका spiritual energy अची तरीके से disperse नहीं होता बलकि धर्ती के अंदर चला जाता है एक अलग dimension में चला जाता है और धीरे धीरे जमा हो हो कि energy एक ऐसे condition में पहुँच जाता है जो वो खुद सोचने और समझने लगता है और उसी energy की state को, उस malice को, उस undead energy को darkness कहा जाता है वालेट जिल एक जिरे जमा हो हो कि जब भी darkness धर्ती के गहराई से बाहर आता है भयां कर तबाही मचती है, मुर्दे जिन्दा होने लगते है पूरे दुनिया का balance ही, खतम होने के कगार पे पहुच जाता है पिछली बार जब darkness उभरा था, तब सारे दुनिया के experts इकठे होए थी और darkness को पीछे धकलने में कामियाब होए थी darkness को हलके में नहीं लिया जा सकता क्योंकि darkness और spiritual energy एक ही coin के दो side है इसलिए तो पिछली बार जब experts darkness को पीछे धकलने में कामियाब होए थे spiritual energy भी गायब हो गया था बोलकि वाइड जेल elephant जीव को सब कुछ explain करने लगता है पर वाइड जेल elephant खुद भी एक बात समझ नहीं पा रहा था darkness 300 साल में एक बात rise करता है और चारो तरफ बरबादी और तबाही मचाता है पर इस बार पता नहीं क्यों वो जल्दी ही अपना सर उठा रहा है और सारे सी भीष्ट को अपने साथ मिला लिया है सब कुछ सुनके सब कुछ जानके सब लोग घबराने लगते हैं darkness नाम के निव मुसिबत से डरने लगते हैं पर जीयू सब को दिलाशा देता है वो सब को समझाता है कि वो सब की संडरक्षन करेगा और अगर हो सके तो darkness को अपने जड़ से ही मिटा देगा जीयू बिना टाइम वेस्ट की सावलिंग को फिर से इंसानों के पास भीज़ देता है क्योंकि इंसानों को सावलिंग के help की बहुत ज़रुवत थी क्योंकि तबाह हुए शहरों को खड़ा करना जो था human nation को फिर से rebuild जो करना था सावलिंग के साथ वाट जड़ एलिफेन भी चला जाता है पर जाने से पहले वो magic city के लिए एक barrier क्रेट करके जाता है ताकि sea beast फिर से ना आ जाएं दुसरी और जीयू misty mountain के लिए निकल पड़ता है अपने घर के लिए रवाना हो जाता है सेंसीफ्ट होता है समंदर के गहराई में जहां सारे sea kings एक जगा पी कठा हुए थे octopus king, mermaid queen जैसे दूसरे sea beast बहुत चिंता में थे वो लोग चिंता में थे क्योंकि तीन sea kings मारे गए थे सिर्फ वही नहीं ocean prophet भी बहुत घायल हो गया था situation वोर्स से वोर्सन हो गये थे oceanic creatures के लिए वक्त अच्छे नहीं लग रहे थे तभी ocean का prophet उन सबको एक warning देता है warning कि उसके मनने के बाद oceanic creature फिर से land पे अटेक ना करें वो सबको समझाता है कि गल्ती उसी से हुआ है वो 4 transcend creature के power level को underestimate कर लिया था और उसी का फल वो अभी भुखत रहा है मनने से पहले वो सबको एक दिलासा पी देता है दिलासा कि उनका master फिर से rise होने बाला है और पूरे world पी अपना दबदबा create करने वाला है इतना बोल के ocean का prophet अपना दम तोड़ देता है और समंदर के गहराई में धोसने लगता है वही सबको एक अजीब सा चीज दिखता है उस gigantic whale मतलब oceanic prophet को एक अनुर्मस सा चीज निगल रहा था ocean का prophet किसी का आहर बन रहा था सिंसिव्ट होता है misty mountain में जहां जीव अब वापस आ चुका था वहां जीव का welcome उसके सारे beast कर रहे थे उसके सामने जुक के उसको greet कर रहे थे misty mountain में कहीं सारे बदलाव आ चुके थे और कहीं सारे new beast भी misty mountain को join भी कर लिये थे और जीव के आगमन से बहुत खुश हो रहे थे Hydra the three-headed snake और cerebrus the two-headed wolf अब बड़े और powerful हो चुके थे second transcend order में पहुँच चुके थे सिर्फ वही नहीं big year monkey और jet scorpion भी अब first और second transcend order में पहुँच चुके थे और जीव से कही time बाद मिलके बहुत खुश हो रहे थे जीव से तो पहली बार loud teen भी मिल रही थी और जीव के majestic look से बहुत इंप्रेस हो गई थी जीव के misty mountain में आते ही thunder dragon उसको greet कर निकले चला आता है फिल हाल के लिए तो thunder dragon first transcend order में था पर उसका skill कोई मजा का बात नहीं था thunder dragon के पास element immunity था जिससे वो elemental attack को थोड़ा बहुत resist कर सकता था thunder dragon के पास थो dragon bridge जैसा अनुखा skill भी था जिससे वो thunder और lightning व्रीट कर सकता था thunder dragon के skills देख जीव बहुत impress होता है इसलिए वो उसे thunder elemental spiritual grass देता है आखिर कर तुम अंडे से निकल ही गए तुम्हारा kind हजारों सालों तक जिन्दा रहता है अगर सब कुछ ठीक रहा तो तुम ऐसे ही evil होते रहोगे और powerful बन की इस world को dominate करोगे फिलहल के लिए तुम इस spiritual grass को absorb कर लो अपने आपको धिरे-धिरे stronger बनाओ बोलके जीव thunder dragon को encourage करता है और उसे stronger बनाने के लिए train करने को भेज दीता है जीव को welcome करने के लिए वां King Zhao भी आ गया था जो अभी freely sand को manipulate कर पा रहा था जीव King Zhao को उसका next command दे देता है हमें हमारे territory को जल्दी से जल्दी expand करना पड़ेगा हमारे numbers को जल्दी से जल्दी increase करना पड़ेगा King Zhao मैं अपने धुंद को चारो तरफ फैलाने वाला हूँ इसी बिच अगर धुंद के अंदर कोई human city आ जाए तो उसे handle करने का जिन्मा मैं तुम्हें सौपता हूँ याद रखो तुम्हें humans को subdue करना है और अगर कोई विरोध करे तो उन्हें वहाँ से खदेर देना है बे मतलब किसी को मत मारना हाँ हजारों को डराने के लिए उनको समझाने के लिए तुम एक को जरूर मार सकते हो बोल के जियू King Zhao को उसका instruction देने लगता है जियू वहीं पे नहीं रुखता वो तो Divine Flower को भी उसका next command देने लगता है Divine Flower को सेक्रिफाइसल अल्टर में कोटा बढ़ाना था मतलब जादा से जादा सेक्रिफाइस लेना था और सुपर हुमन्स को Misty Mountain में जोइन करवाना था Divine Flower तो जियू का command पागी confused हो जाती है Divine Flower के लिए जियू बहुत powerful था इसलिए वो समझ नहीं पा रही थी कि जियू इंसानों को इतना जादा Misty Mountain में क्यों add करवा रहा है अंदर ही अंदर Divine Flower को भी doubt होने लगी थी doubt की कोई बहुत बड़ा और powerful enemy rise करने वाला है और इसी के लिए जियू इतना preparation कर रहा है और उसका शक सही भी था जियू डाकने से लड़ने के लिए अंदर्ड आर्मी से लड़ने के लिए preparation कर रहा था और इस बार वो अकेला लड़ना नहीं चाहता था हर एक race से वो मदद पाना चाहता था मिस्टी मौंटन में एक research institute बनाना चाहता था